हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको अस्तर वाले ब्लाउज़ की ऐसे कटिंग करना बताएंगे कि इस तरीके से अगर आप कटिंग करते हो तो आपका ब्लाउज़ बहुत ही जल्दी से कटिंग हो जाएगा और उसमें कपड़ा भी कम नहीं पड़ेगा। तो ये जो कपड़ा है हमारा छोटा वाला अस्तर पीस है, तो एक बड़ा वाला अस्तर पीस होता है, तो ये हमारा छोटा वाला अस्तर पीस है। तो देखिए इस तरीके से हम इसको अब फोल्ड करेंगे। एक बार हमने फोल्ड किया एंड फिर से फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। एक पार्ट हमें छोटा रखना है और एक पार्ट हमें बड़ा रखना है। तो देखिए जो हम जो पार्ट हम बड़ा रखेंगे वो हम आगे वाला बनाएंगे और जो छोटा है ऊपर वाला वो हमारा पीछे वाला रहेगा। तो तेरह इंच की लंबाई हमारे ब्लाउज़ की, तो चौदह इंच हमने लिया है। नीचे का पार्ट हमारा पंद्रह इंच है, तो वो हमारा फ्रंट पार्ट रहेगा। तो अगर आप इस तरीके से कटिंग करेंगे तो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट आप एक साथ में निकाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो चेस्ट है हमारा है बत्तीस साइज़ का, तो बत्तीस साइज़ में हम साढ़े पाँच इंच शोल्डर का निशान लगा ले रहे हैं और आर्म होल भी साढ़े पाँच इंच लेंगे यहाँ से। अब हमको बत्तीस का चौथाई करना है। बत्तीस का चेस्ट होगा तो आप अट्ठाईस पर मार्क करेंगे और दो या डेढ़ इंच आप ले सकते हैं यहाँ पर साइड फिटिंग के मार्किंग के लिए। तो यहाँ पर हमने डेढ़ इंच ले लिया है। अब यहाँ से हम सीधी लाइन खींच लेंगे और आर्म होल की तरफ में हमको गुलाई दे देना है। तो देखिए गले की कटिंग हम अभी नहीं करेंगे कटिंग, क्योंकि एक पार्ट हमारा छोटा है और एक पार्ट हमारा बड़ा है, तो हम गले की कटिंग बाद में करेंगे। अब देखिए हम स्लीव्स की भी कटिंग आपको एक साथ में मार्किंग करके बता रहे हैं, बाद में सारे पार्ट्स को हम कटिंग कर लेंगे। तो अब यहाँ पर क्या करना है, हमें इस साइड से आस्तीन निकालना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा बराबर नहीं है तो हम बराबर कर लेंगे एक बार, और आठ इंच तक हमें लाइन खींचना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बॉक्स टाइप से बना लेंगे। जितना भी आपको स्लीव चाहिए उसमें से हमको एक इंच बढ़ा करके निशान लगाना है, ठीक है। तो हमें साढ़े तीन इंच की आस्तीन चाहिए थी, तो हमने साढ़े चार इंच पर निशान लगा लिया है। और उसके बाद में यहाँ से हमें देख लेना है कि एट इंच कहाँ पर आ रहा है, तो एट इंच तक ही हमें बॉक्स इसका बनाना है। अब जो आस्तीन की चौड़ाई रहेगी तो ये हो जाएगा हमारा आस्तीन का निशान और एक निशान है हमारा ब्लाउज़ का। तो यहाँ पर हम देखिए दोनों पार्ट्स की कटिंग हमारी एक साथ में हो जा रही है। और ये ब्लाउज़ हमारा अस्तर वाला ब्लाउज़ है। इसको कटिंग करने के बाद में हम गले की कटिंग कर लेंगे और उसके बाद में जो है अस्तर पर सारे पार्ट्स को रख करके हम कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि आप सिलाई का भी वीडियो डालें, तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं इसका स्टिचिंग का भी वीडियो डालूंगी आपके साथ में जो है। और आपको लोगों को जो भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।
तो देखिए ये हमारा आगे का गला हो गया है। तो आगे का जो पार्ट है हमारा सिंपल पार्ट है, सिंपल है, तो इसमें हम फोर डॉट्स की मार्किंग कर लेंगे। अब ये देखिए ये है हमारे ब्लाउज़ का कपड़ा, तो इसको हमने एक बार इस तरीके से फोल्ड किया है। तो यहाँ पर जो खड़ी धारी है वो हमें ऐसे रखना है, ठीक है। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, सीधा साइड में अंदर रखना है, बाहर की साइड में उल्टी साइड रखना है। और उसके बाद में अब देखिए यहाँ पर बंद साइड जो है वो वहाँ पर गले को रखना है हमें। और आगे वाले जो पार्ट है, आगे वाले पार्ट को आप कहीं पर भी रख सकते हैं, कि इस साइड भी घुमा करके रख सकते हैं। कहीं पर रखने का मतलब है कि आप गले को इधर रखो या उधर रखो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि देखिए जो बैक पार्ट हमारा ओपन नहीं है, फ्रंट पार्ट हमारा ओपन है, तो इसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो ये हमारा बैक पार्ट हो गया और ये हमारा है फ्रंट पार्ट। अगर आप लोग जो है बैक ओपन ब्लाउज़ भी सीखना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, उसमें भी ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होती है, उसमें बस थोड़ा सा एक, एक दो चार बातों का ध्यान रखना होता है, तो हम बैक ओपन ब्लाउज़ भी की भी कटिंग कर सकते हैं। तो बैक ओपन में क्या होता है कि फ्रंट हमारा फ्रंट ओपन नहीं होता है, तो उसमें फ्रंट में हम प्रिंसेस कट बना सकते हैं या वन टक्स पर बना सकते हैं, कई तरीके से। तो ये मैं आपको कटिंग में बताऊंगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे और स्लीव्स को भी हम रख करके कटिंग कर लेंगे।